तो वही लोकसभा चुनाव को देखते हुए प्रदेश के सीएम विष्णुदेव साय लगातार अलग अलग राज्यों का दौरा कर रहे हैं। सीएम साय अलग अलग राज्यों में चुनावी सभा को संबोधित कर जनता से भाजपा के पक्ष में मतदान करने की अपील कर रहे हैं। इसी कड़ी में सीएम साय शुक्रवार को झारखंड के दौरे पर रहे। इसी दौरान सीएम साय ने कहा कि झारखंड के अंतर्गत 3 लोकसभा कवर कर आए हैं, सभी जगह अच्छी सभा हुई है, भाजपा यहां चुनाव जीतेगी। इसके आगे उन्होंने कहा कि 2 दिन पहले उड़ीसा भी गए थे, जैसा वातावरण छग में है वैसा ही अन्य राज्यों में लोगों का रुझान प्रधानमंत्री के प्रति बढ़ा है।
आज झारखंड के अंतर्गत 3 लोकसभा में चुनावी सभा अटेंड करके आए हैं। एक तो खूंटी में जहां से श्री अर्जुन मुंडा जी प्रत्याशी हैं, अभी वो ट्राइबल मिनिस्टर हैं और झारखंड के मुख्यमंत्री भी रहे हैं, वहाँ बहुत अच्छी सभा हुई है और निश्चित रूप से खूंटी की लोकसभा भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। दूसरा आपका लोहरदगा सीट है, लोकसभा सीट, उसके चैनपुर में चुनावी सभा थी जिसमें समीर उरांव जी, जो अभी एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं और राज्यसभा सांसद भी हैं, वो हमारे लोकसभा के प्रत्याशी हैं। वहाँ भी अच्छी भीड़ थी, अच्छे लोग वहाँ पर भी आए हुए थे, जन सैलाब वहाँ भी उमड़ा था, वो सीट भी हम लोग निकाल रहे हैं। और तीसरा लोकसभा सिंहभूम, जहाँ से हम लोगों की प्रत्याशी हैं श्रीमती गीता कोड़ा। तो इस तरह से माहौल बहुत अच्छा है। अभी लगातार पिछले समय हम 2 दिन उड़ीसा भी गए और उड़ीसा के भी कई चुनावी सभा में शामिल हुए। तो कुल मिला के बहुत अच्छा, जैसे छत्तीसगढ़ में वातावरण है वैसे ही अन्य प्रदेशों में भी है। और मैं ये कह सकता हूं कि पूरे देश की जनता का विश्वास आज भारतीय जनता पार्टी और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी पर बढ़ा है।